एक दिये से जले हजारों दीप दीवाली आई है बिन चंदा के गगन अमावस रात उजैली आई है आईए देखते हैं इस गीत को इस दीवाली के गीत को हम कैसे सीख सकते हैं क्या इसकी धुन बनती है और मेरे पिता जी पंडेत अवद किशोर पंडे जी ने क्या इसको रचा है किस तरह से इसे खुबसूरती से लिखा है ये पूरा गीत ये पूरा वीडियो देखिएगा और आप सीख सकते हैं और संगीत धरा का जो साटरड़े का म्यूजिक कॉंपिटिशन होता है उसमें इसे प्रस्तुत करकर इस गीत को प्रेजेंट करके आप जीत सकते हैं एक साल की निशल के संगीत शिक्षा का मौकाद ठीक है तो पूरा वीडियो देखिएगा गर शराब पियो बढ़ियो तो पिछले एपिसोड की तरह जहां मैंने एक घजल सिखाई थी पहरेदार हूँ तेरा जान दे दूँगा मैं वो भी मेरे ही पताजी की द्वारा लिखी गई थी उन्हीं की कॉंपोस्ट थी इस एपिसोड में हम देखने जा रहे हैं दीवाली पर बनाया गया राग यमन में एक गीत जैसे कि मैंने थोड़ा सा जिक्र किया मैं दुबारा से बता देता हूँ हमारे नए व्यूवर्स के लिए कि हर साटरडे को संगीत धरा मुबाइल अप्लिकेशन जो है एक कॉंपेटिशन आयोजित करता है और उस कॉंपेटिशन में हमारे ही ओरिजनल गाने आप लोगों को गाने होते हैं तो भई कई लोगों के सवाल होते हैं उन गानों को हम सीखेंगे कैसे तो वैसे तो हमने वो गाने सारे गाकर मास्ट अनिशाथ प्रोडक्शन पर संगीत प्रवा वर्ल्ड के चैनल पर हर जगा अप्लोड कर रखे हैं लेकिन फिर भी मैं कोशश करता हूँ कि कभी कभार उन में से कोई एक गीत कोई घजल कोई भजन मैं उसके नोटेशन्स या उसकी गाई की आप लोगों को सिखाने की कोशश करूँ और ये गीत सिखाने का मेरा मकसद क्या होता है ये नहीं कि आप वो गीत तयार कर लें मेरा मकसद ये होता है कि लाइट म्यूजिक की गाई की किस तरह से होती है खजल अगर गाना है, तो उसकी क्या बारिकियां है? क्योंकि स्वरल अले ताल तो आप सीखी रहे हैं, आप रागएं सीख रहे हैं, थार्ट सीख रहे हैं, डिफ्रेंट पिछस बारिकियां जान रहे हैं, लेकिन light music में उसका इस्तमाल किस तरह से होता है वो सारी चीजें आपको सिखाने के लिए मैंने एक ये नई शरिंखला एक ये नई list series जो है शुरू करी है जिसमें आज ये दूसरा एपिसोड है जिसमें मैं दीवाली का एक गीत आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूँ सिखाने जा रहा हूँ मेरे पिता जी का ही लिखा हुआ है उसका जो स्थाई था भी मैंने शुरू में पढ़ा ही था कि एक दिये से जले हजारों दीवाली आई है तो पहले मुख्य मुख्य बातें इस गीत की मैं आपको बता दूँगा जैसे की इसके शब्द क्या है इसके शब्दों का मीटर क्या जा रहा है इस गाने में हमने ताल कौन सी प्रयोग करी है कॉम्पोजिशन के अनुसार और राग का चयन किस तरह से किया है composition में राग के कौन-कौन से स्वर इस्तमाल हो रहे हैं, क्या शुद्धता है या थोड़ी सी अशुद्धी भी हमने मिलाने की कोशश करी है तो वो सारी बारीकिया जो है इस पूरे एपिसोड में हम जानेंगे और पिछला भी वीडियो जो मैंने गाना जिसमें घजल सिखाई थी, वो काफी लंबा था तो लंबाई इसकी भी उतनी ही होने वाली क्योंकि मैं बारीकिया सिखाऊंगा तो आप जल्दबाजी में न रहें कि मैं बस दो मिनिट में आपको इसके notation दे दूँगा तो मेरा मकसद वो है कि आपके दिमाग में मैं आपको इस तरह से तयार कर दूँ कि कोई भी गीत आप खुद से कैसे तयार कर सकें उसमें बारीकिया खुद कैसे निकाल सकें ये मेरा मोटिव है न कि एक कोई गाना आपको याद करा देना या उसके notations आपको दे देना ये मेरा मकसद बिलकुल नहीं है तो जल्द दीवाली पर based हमारे competition शुरू होने वाले है अभी तो हाल फिलाल में अभी नवरात्री के चल रहे है अब दीवाली पर based भी competition आने वाला है क्योंकि जल्द दीवाली आ जाएगी तो मैंने सोचा कि उससे पहले ही कुछ मेरे पिताजी के दीवाली के और कुछ गीद है तो क्यों ना उन्हीं पर एक playlist बना दी जाए उन्हीं को सिखा दिया जाए तो गाईकी की गाईकी आप सीख जाएंगे कौमाज, pauses, sense बन रहा है की नहीं बन रहा है उन सारी बातों का खयाल रखते हुए वरना इसी लाइन को अगर मैं ऐसे पढ़ दू एक दिये से जले हजारों दीप दीवाली आई है तो इसमें मीनिंग नहीं जलक रहा है मीनिंग कैसे जलकेगा एक दिये से जले हजारों दीप दीवाली आई है यह जो कौमाज हैं इनका आपको खयाल रखना पड़ेगा एक दिये से जले हजारों दीप दीवाली आई है बिन चंदा के गगन अमावस रात उजाली आई है या फिर आप चाहें तो बिन चंदा के गगन यहां पर भी पॉस डाल सकते हैं कि बिन चंदा के गगन यानि जो आस्मान है वो उसमें चांद नहीं है अमावसरात है मगर उजाली है अमावसरात जैसे कि आप जानते हैं कि उसमें चंदा नहीं होता है और वो अंधेरी होती है लेकिन क्योंकि दियों की जो जगमगाहट है उससे जो उजाला है वो हो रहा है रोशनी है जो बन रही है इसलिए हमारी वो अमावसरात भी उजाली हो चुकी है तो ये कुछ बिखरे बिखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहां तारों का आकाश उतर कर बिखरा आज यहां एक सूत्र में बंध गया संसार एक सूत्र में एक ही धागे से सबकी एक ही मख़त हो गया ना दीवाली है दीवाली मना रहे हैं तो सब पूरा जो विश्व है वो जुड़ जुड़ चुका है ऐसा पर्व है यह तो एक सूत्र में बंध गया संसार दीवाली आई है आगे देखेंगे अंधेरों में फूल लाए जियोति निराली एक स्नेहसे बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है चाहो तो आप सम्रिध दिवाली भी कर सकते हो और ये भी कर सकते हो कि एक स्नेहसे बंधे हुए सम्रिध सभी लोग सम्रिध हो चुके हैं एक स्नेहसे बंधे हुए इस तरह से गाएंगे ठीक है अब क्या होता है काई confusion ये भी है कि मैं दिवाली बोलूँ या दीवाली बोलूँ तो वैसे दीपावली बोलते हैं वो दीप होता है तो वहाँ पे बड़ी एकी मातर हम प्रयोग करते हैं लेकिन दिवाली में हम अक्सर छोटे एकी ही इस्तमाल कर तो उसी तरह से हम इसे गाएंगे ठीक है ये तो इसके शब्द हो गए सबसे पहले कोई भी गीत सीखने का फर्स टेप मैंने पिछली बार भी यही बताया था इस बार भी यही बता रहा हूं उसकी शब्द रचना अच्छे से पढ़ लेना जरूरी है ठीक है अभी फिलाल म लगाने वाला हूं और जैसा कि मैंने बोला कि इसमें यमन के जो स्वर हैं वो में लगाने वाला हूं यमन यानि तीवर मद्यम तो पहला step हो जाता है उसके शब्दों को पढ़ना और फिर उसके शब्दों को बांट में नहीं पढ़ना शब्दों को एक बार सिर्फ कॉमाज के साथ मीनिंग के साथ पढ़ना उसके बाद उसे rhythm में पढ़के देख लो कि उसकी rhythmic बांट क्या जा रही है वो अभी हम करके देखेंगे और तीसरा step आ जाता है आपका उसकी राग को देखना उसके स्वरूप को देखना भले ही उसमें कोई राग हो हो न हो शुद्धता से हो न हो लेकिन उसका एक स्वरूप होगा उसका एक चलन बन रहा होगा उस चलन का हमें ख्याल रखना है जैसे कि इसमें तो प्रॉपर यमन है तो आपको यमन में एक बार फिरत कर लेनी है लेकिन एक बार मैं उसके शब्द अगर पढ़के आपको बता दू तो वो आप देखेंगे न तो आपको आठ मात्रा में मिलेंगे ऐसा भी कई बार होता है कि शब्दों की बांट जो है वो एक अलग ताल बताती है छंद अलग बताती है लेकिन हम चाहें तो उसकी धुन जो है वो अलग ताल में भी कर सकते हैं जैसा कि इसकी धुन जो है वो ताल दादरा में की गई है छै मात्रा की जो ताल है लेकिन इसकी गीत जो है कि बोल जो है वो आठ मातरा कहें कैसे एक दिये से जले हजारों दीप दीवाली आई है बिन चंदा के गगन अमा वसरात उजाली आई है बिखरे बिखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहां तारों का आकाश उतर कर बिखरा आज यहां इस तरह से आप अब लेकिन हमने इसकी कॉंपोजिशन दादरा में करी आप चाहें तो किसी और ताल में भी कर सकते हैं लेकिन दादरा में क्यों करी और कैसे करी वो अभी हम देख लेंगे लेकिन उससे पहले राग के चलन में जो फिरत है वो सबसे पहले जरूरी है मैं पहली काली से यमन में गा रहा हूँ आप अपने पिछ अनुसार उसे गा सकते हैं पांच वी चौती जहां से भी आपने इलफी मेल अनुसार धनी बेगा गरे नी धासार नी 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 मागा गरे नी धासार आप देख रहे हैं इसमें सब्सक्राइब ऐसे नी जाता है इसे जाता है और ऐसे नहीं जाता है कभी कबार हम पांचम को थोड़ा सा छोड़ देते हैं जरूरी नहीं हर बार लेकिन हाएक ये चलन बनता है इसका धनिरगा पामरगा ये इसका स्वरूप है पामरगा ये इसका स्वरूप है उसके गीत के जो है राग के स्वर हैं उनमें गालिया उसके बाद इसे गाएंगे एक बार मैं इसकी कॉंपोजिशन आपको यूहीं गाके सुना देता हूँ एक दिये से जले हजारों दीपो देवाली आए है बिन चंदा के गगन अमावस रात जाली आए है ये इसकी मुहल कॉंपोजिशन है बिखरे बिखरे दीप यहां बिखरे बिखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहां तारों का माकाश उतर कर बिखरा आज यहां एक सूत्र में बंध गया एक सूत्र में बंध गया संसार दिवाली आई है फिर दूसरा अंत्रा भी सेम कॉंपोजिशन में है अंधेरों में फूले खिले हैं लाए ज्योती निराली धरती की बगया की मानों भूली है हर डाली एक स्नेह से एक स्नेह से बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है तो यह इसकी मूल कॉंपोजिशन हो गई मूल जो धुन है वो हो गई आपने देखा कि किस तरह से इसका स्वरूप चल रहा था अब जो फिलहाल हम इस गीत की लए रखने वाले हैं वो 120 BPM की है यानि कि आपकी जो घड़ी की गती है उससे दो गुना एक बार उसमें ताल भी सुन लेते हैं कैसा जा रही है एक बार उसमें ताल भी सुन लेते हैं कैसी जा रही है अब इसका मूल जो ठेका है वो कुछ ऐसा है आप चाहें तो इसकी गती थोड़ी तेज या कम भी कर सकते हैं लेकर मैं एक बार इसको 120 BPM में गा रहा हूं तो यह थोड़ी बहुत सहुलियत से गव जाएगी धा दिन ना धा तिन ना समसे ही इसकी कॉंपोजिशन उठती है भी हम किन कर भी देखेंगे अच्छे से धा दिन ना धा तिन ना धा दिन ना धा तिन ना आप दादरा अगर जानते हैं तो आपको पता है तीन तीन की इसकी बांट है तीन इधर तीन इधर जा रही है ठीक है तो अब समसे इसकी कॉंपोजिशन कैसे उठती है वो देख लीजें यहाँ पर एक दिये से है ना इस तरह से इसकी शब्द रचनाए कि एक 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 दिये से इस तरह से जा रहा है अब चाहूं मैं चाहूं तो यह कॉंपोजिशन बस गाउं जैसे गाउं और आप रपाज़ करेंगे एक दिये से फिर मैं गाऊं जले हजारों तो आप भी उसको repeat कर दें ये repetition वाला जो नाईकी वाला process है मैं चाहूं तो उससे भी या गीत आपको सिखा सकता हूं लेगिन मैं चाहता हूं कि इसको हम detail में सीखें बारीकी में सीखें क्योंकि ये जो नाईकी वाला process है ये तो आप मेरी वो original composition जहां मैंने गाई है उसको सुनके भी गाई सकते हो उसमें फिर मेरी जरूरत नहीं है मेरी जरूरत है कि मैं आपको इसकी रचना बताऊं कहां रुकना है कहां नहीं रुकना है वो बताऊं चीक है तो किस तरह से जा रहा है एक बार उंगली पर देख लीजिए धादिन ना धादिन ना एकदिये से जले हजारों दीप दिवाली आई है इस तरह से जा रहा है अब मैं इसकी एकदम और जादा बांट अगर बताऊं तो एकदिये से एकदिये से अब इसमें आप देखिए कहीं जगा ओफ बीड भी आ रहा है एकदि यह जो तीसरी मात्रा है यह आफ से आपका दिये उठ रहा है एकदिये से जले हजारों दीप दिवाली आई है एकदिये से जले हजारों दीप दिवाली आई है अब यह इसकी मूल खंड इसकी मूल बांट बता रहा हूँ यह बदल भी सकती है आगे जाके ठीक है फिर आगे बिन चंदा के बिन चंदा के एक मात्रा में दो आ रहे है बेन चंदा के गगन गगन अ मावस रात उजाली आई है इस तरह से जा रहा है अब इस तरह से जब इसकी पढ़नत आप उंगलियों पे कर लेते हैं अभी जाके यह ठीक से लए मैं गाओगे वरना यह है कि आपकी समझ पर निर्भर करता है अगर आपकी पकड़ अच्छी है समझ अच्छी है तो मुझे यह सब बताने की जरूरत नहीं है मैं आपको गाओंगा और आप रिपीट कर दोगे एक तो वो तरीखा हो जाता है लेकिन मान लीजिए यह गीत आप किसी ऐसे व्यक्ति को समझा रहे हैं जिसको पता ही नहीं है कि क्या लाए होती है कहां क्या होती है तो उसको एकदम गिन गिन के हर एक बांट आपको बतानी पड़ेगी इस ही वज़े से ये वीडियो थोड़ा डीटेल में जा रहा है और इतना बड़ा हो रहा है अगर मैं इसकी पूरे की बांट आपको बताने गया तो इस तरह से जाएगा अब अगला देखेंगे तो बेखरे बेखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहां चाँ पांच है इतनी फिर स्पेस वहाँ पे छोड़नी होगी अब स्वाभावी के ये जो स्पेस मैं छोड़ रहा हूँ ये लए पर निर्वर करता है कितनी तेज लए है तो उतनी कम स्पेस चूटेगी मात्राएं उतनी ही रहेंगी स्पेस मतलब टाइम मात्राएं तो उतनी ही रहेंगी मात्राएं नहीं ऐसा कि लए बढ़ा दी तो चार मात्रा चोड़नी थी दो ही चोड़ी ऐसा कुछ नहीं होगा मात्राएं उतनी ही चू आएगा कैसे तारूं तारूं का तारूं का आ काश उतर कर बिखरा आज यहां अब इसकी तीसरी लाइन है अंतरे की वो दोनों ही अंतरों की थोड़ इसी टिपिकल है थोड़ी टेड़ी है कैसे वैसे अगर इसको मैं बांट में करके दिखाओं तो हो सकता है कहीं शब्द फंसेंगे तो इसकी 2-3 बांट मैं आपको बताओंगा जैसे की एक सूत्र में ऐस है एक तो ये बांट है इसकी ठीक है एक सूत्र में बंध गया संसार दिवाली आई है ठीक है फिर इसको थोड़ा सा मैं जब गाऊंगा तब बताऊंगा क्योंकि ऐसे तो गिनके मैं भी उसकी बांट नहीं बदल पाऊंगा, जब मैं थाल के साथ गाऊंगा तब आपको बताऊंगा इसकी दूसरी बांट क्या बन सकती है, अगला अंतरा देख लें, अंधे रोमे फूल खेले हैं, लाए जोते निराली, धरती की बगया की मानो फूली है हर डाली एक स्नेह से एक, यहां भी थोड़ा सा है, आप चाहो तो एक बोलोगे उसको तो लंबा खींचना पड़ेगा, और इसकी जो दूसरी बांट बनेगी उसमें आप चाहो तो एक स्नेह भी कर सकते हो, तो मैं दौनों तरह से गा के बता रहा हूं इसको, एक स्नेह से इस तरह से बंदे हुए समरे, इस तरह से भी आप इसे गा सकते हो, कैसे? इक स्नेह से ए, एक स्नेह से बंदे हुए, या फिर इक स्नेह से बंदे हुए समरिध दिवाली आई है चीक है? मेरे ख्याल से माने इसकी बंदे को बहुत स्लो करके बता दिया है, फिर भी अगर समस्य आती है, तो आप इसको और स्लो में, स्लो मोशन में इस वीडियो को ही गर के देख लीजेगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वीडियो भी लंबा नहीं करना चारू हूँ, अगर इस तरह से आपने गानों को सीख लिया ना, आप आगे कोई भी गीत, खुद उससे सुनके उसकी बांट बता दोगे और समझ के गापाओगे, फिर ऐसा खेलेंगे ना आप उस गीत में, होता यह है ना, जैसे ही हम बांट को नहीं समझते हैं गीतों की, तो होता यह हम उनने तो याद कर लिया है, अब यादाश्त से जब वो गीत गवता है ना, तो थोड़ी बहुत भी यादाश्त में अगर फेर बदल हो गई, थोड़ा यहाँ याद रहा और थोड़ा वहाँ भूल गई अगर वो लाइन कैसी थी, तो वहीं हम चूप जाते हैं ले ताल में और यह जो तरीखा मैं बता रहा हूँ, इसमें आप कितना ही भूल जाना, आप कभी भी ले से बाहर नहीं होगे, क्यों, क्यूंकि आपको बांट पता है, आप शब्दों को इधर उधर कर सकते हो, आपको ताल पता है, बस यह एक मेरा तरीखा है, सिखाने का गीतों को, ची सपर्शस्वर का, वरना इसकी मूल कॉंपोजिशन ऐसी, लेकिन आपको यहां ख्याल रखना है कि जब रे लगेगा, जब जब, तो कोशिश यह करें कि गंधार का सपर्श उसमें रहें, यह यमन की थोड़ी खासियत है, गवाधा ही लग रहा है, पापामा रे गरे, एक द से, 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 न की से, से, काटके नहीं है वो, एक पापा दिये, मागरे से, गरे, एक दिये से, जले, जले, नी नी धर, ले, यह भी हमने ले जो है, नी पर ही बोलके नीचे ले लिया, एक दिये से, जले, हजारों, हर नी सासा, हजारों, दीप सागा दिवाले गपापा, हाए, हाए, दीप दिवाले, यह जो है, उसका मद्ध्यम पर उतरेगा, दीप दिवाले, हाए, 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 गरे, है, एक दिये से, जले, जले, हजारों, दीप, बाद में बताऊंगा मैं कि किस शब्द के बाद सांस लेनी है, कहां नहीं लेनी है, फिलाल आप इसके स्वरूप को ही समझें, आप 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 रात उजाले, रात साइसाने, रात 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 उजा, रात उजा, रात उजाले, जाले, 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 रात उजाले, रात उजाले, रात उजाले, के गगन अमावस रात उजा उजाली आई है तो यह पुरस्ताई हुआ एक दिये से जले हजारू अब इसमें आप चाहो तो थोड़ा सा वेरियेशन कर सकते हो जले ले निदा निदा हजारू अब यहाँ पर सांस कहा लेनी है हजारू दीप के बाद एक दिये से जले हजारू दीप दिवाली वहाँ ले नहीं तोड़नी है लेकिन सांस लेनी है एक दिये से जले हजारू दीप दिवाली आई है तब जाके उसका सेंस बनेगा ठीक है अब आप चाहो तो पर से सा पर मीड़ भी ले सकते हो इस तरह से भी गा सकते हो बिन्चंदा के गगन अमावस या तो बिन्चंदा के गगन अमावस रात उजाली आई है या भी कर सकते हो कि गगन अमावस है या वहाँ पर कोई चांद नहीं है या फिर बिनचंदा के गगन अमावस रात उजाली आई है या अमावस रात उजाली आई है पूरा एक साथ भी बिनचंदा के गगन अमावस रात उजाली अमावस गपपप रात उजाली आई है सारे स्वर्च हूते हुए आना है ठीक है फिर आपको देखिए गाइस का जो अंत्रा है बिखरे बिखरे अब यहां पर हल्की सी आप खटका भी ले सकते हैं बिखरे बिखरे दीप यहां या फिर बीट में गाएं तो बिखरे बिखरे दीप यहां लगे बिखरे बिखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहां रे रे पापा मरे सा बिखरे बिखरे दीप लगे हैं सासा सासा सानी सानीनी आएसे रे रे आज यहां पापा मरे सा तारों का हाकाश अब चाहो तो यहां पर यह हरकत लगा तो सकते हो अगर आपकी रेंज में हो तो पासानी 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 सा नीरसानी तारों का हाकाश उतर कर बिखरा आज यहां एक सूत्र एक सूत्र में बंध गया इस तरह से कहा सकते हो एक सूत्र में बंध गया संसार दीवाली आए है यह मुख्य लाइन जो है यह बार-बार आ रही है तो इसकी कॉम्पोजिशन तो अच्छे से याद कर ले ना सासानी धापा मगरेरेसा यह सानी धापा मगरेसा ही उतर रहा लेकिन इस तरह से उतरा है अतारों का अकाश उतर कर बिखरा आज यहां एक सूत्र में बंधा इस तरह से घा सकते हो इसको कि थोड़े से शब्द बदल दो कि एक सूत्र में बंधा संसार इस तरह से घा सकते हो बंध गया की जगा बंधा संसार तू भी मीनिंग वही निकलेगा एक सूत्र में बंधा संसार दिवाली एक सूत्र में बंध गया संसार ये एक फ्रेज है ये एक लाइन है तो ये साथ में आना चाहिए ऐसा नहीं के संसार दिवाली वाँ संसार पे वजन दो आप दिवाली पे वजन देना यही तो संसार दिवाली आई है का कोई अर्थ नहीं बनेगा एक सूत्र में बंधा या एक सूत्र में बंध गया संसार वाँ कट मत देना एक सूत्र में बंध गया संसार दिवाली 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 आई है ठीक है अगला अंत्रा अंधेरों में फूल खिले हैं लाए जोती यहां निराली सुरी अंधेरों में सासा सा फूल खिले हैं लाए जोती निराली धर्ती की बगया के मानो अब थोड़ा सा वहां पॉस भी दे सकते हैं जैसे जा रहा है धर्ती की बगया इस तरह से यह बीट टू बीट है लेकिन इसको थोड़ा गाई की मिलाने के लिए स्पेस देने के लिए धर्ती की बगया बगया वहां पर डबल कर दिया जबकि बगया ऐसे जा रहा था लेकिन हमने क्या किया बगया एक ही में दो ले लिए धर्ती की बगया है ना धर्ती की बगया के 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 मानू फूली है फूली है हर डाले फूली है फूली है फूली है हर फूली है हर डाले फिर एक सने हसे बंधे हुए यह थोड़ा अजीब हो जाएगा यह नहीं आएगा एक सने हसे ऐसा लेना पड़ेगा जल्दी थोड़ा सा एक सने हसे बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है या फिर एक सने हसे बंधे हुए एक सने हसे इस तरह से लेना पड़ेगा एक सने हसे बंधे हुए या एक सने हसे बंधे हुए सन सम्रिध दिवाली आई है ठीक है या यानि एक सने हसे बंधे हुए इस तरह से भी ले सकते और बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है अलग से भी कर सकते हो सम्रिध के उसके साथ भी ले सकते हो अब मेरे ख्याल से इसको ताल में दाना चाहिए तिन न दा धिन न दा तिन न अब मैं चाहूँ तो इसका ठेका थोड़ा ऐसा वाला लगाऊं अब यह ठेका कैसे जा रहा है उमोमन जो ठेका है वो है दा धिन न दा तिन न और इसमें लग रहा है दा धा धिन न ता ता धिन न ऐसा कुछ है दादा तेट ताता धिन धिन दादा तेट ताता धिन धिन ऐसा जा रहा है दादा तेट दाधा तेट ताता धिन धिन यानि ये डबल और ये डबल जो मेन खंड है उननों को डबल कर दिया या फिर आप इसका कोई वेस्टर ठेका भी इसमें लगा सकते हैं आपके उपर है किस प्रकार काप ठेका इसमें लगाते हैं। यहें ना इसको डबल में नहीं आ जाएके इसे दा ना दा एक दि derivatives म Leon दो फ्रेंटा जाल रही हैं। आप शिंगल में चलू यह मत कर लेना है। तो यह लगाएंगे यह थोड़ा अच्छा लगता है। कैसे जा रहा है एक दिये से जले हजारों मुख्य जो आपको चीज एक बार ध्यान रखने की है न वो इसके सम है सम टू सम चलते रहिए फिर बीच में अगर थोड़ा बहुत इधर उधर भी हो जाता न तो गड़बड नहीं पड़ेगा जैसे कि एक दिये से जले हजारों दीप दिवाली आई है रा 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 बिन चंदा के गगन अमावस रात उजाली आई है एक बार इतना पकड़ लेना जरूरी है एक दिये से जले हजारों एक दिये से जले हजारों ऐसे भी गा सकता है एक दिये से जले हजारों दीफु देवाली आई है वहाँ स्पेस दे दिया मैंने है ना हजारों के बाद हजारों से पहले एक दिये से जले हजारों दीफु दिवाली आई है बिन्चन्दा के गगन अमावस रात उजानी आई है या फिर बिन्चन्दा के गगन अमावस रात उजानी आई है एक दिये से जले हजारों ये इसका एंड हो गया थोड़ा सा इसकी एंड करी तो मैंने कॉम्पोजिशन बदल दी एक दिये से जले हजारों हजार नीरे गरे नीरा सा जल्दी जल्दी ले दिया थोड़ा ठीक है फिर आगे कांत्रा देखी गाँ बिखरे बिखरे दीप लगे है या बिखरे बिखरे दीप लगे है ऐसे आज यहाँ अब इसकी बिट के आए बिखरे बिखरे दीप लगे है ऐसे आज यहाँ सारे सम मैच कर लीजी तारों का आकाश उतर कर बिखरा आज यहाँ एक सूत्र में बंधा संसार दिवाली आई है या फिर एक सूत्र में बंध गया संसार दिवाली आई है कैसे? बिखरे बिखरे दीप लगे हैं ऐसे आज यहाँ तारों का आकाश उतर कर बिखरा आज यहाँ एक सूत्र में बंधा संसार दिवाली आई है या फिर एक सूत्र में बंध गया संसार दिवाली आई है अगला अंत्रा अंधेरों में फूल खिले हैं लाए जोती निराली धरती के बगया के मानो या फिर धरती के बगया के यह बीटू बीट हो गया पूली है हर डाली एक स्नेह से बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है एक स्नेह से या फिर एक स्नेह से बंधे हुए सम्रिध दिवाली आई है अब देखा जाए तो अब आप ये भी पूछेंगे भहिया इसके बीच का म्यूजिक पीस क्या है है ना तो अब म्यूजिक पीस नेरेगा पामरे पामगरेगा कुछ भी आप सरगम जो है ताल का खंड ध्यान रखते हुए गा सकते हैं अब इसका मैं एक छोटी सी टिप दे देता हूँ वही तिहाई अगर इसकी बनाते हो आप तो वह कुछ इस प्रकार से जाएगी के एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन यानि एक दो तीन टैश एक दो तीन यह इसके तहाई का मैं यह एडवान्स टूडेंट्स के लिए यह वाली टिप दे रहा हूँ कि अगर advanced students इस गीत को तयार करते हैं तो अगर उसमें वो सरगम डालने के बाद तिहाई बनाना चाहेंगे तो किस तरह से बना सकते हैं ये इसकी अच्छी तिहाई बनती है एक दो तीन डश एक दो तीन डश एक दो तीन थोड़ा सा दूसरा पला off beat में है तो मैं एक बार इसकी अगर सरगम इसमें बनाऊं तो कैसी बनेगी वैसे तो सरगम इसमें न डाले तो जाद अच्छी लगेगी गीत है गीत की तरह रहने ज़े ये इसका म्यूजिक पीस तो मेरे ख्याल से काफी कुछ मैंने इस गीत में बता दिया है कहरवा में भी इसे किया जा सकता अगर आप ट्राय करो तो वैसे मगर उसको रहने ही देना मगर कर सकते हो कहरवा में भी बना सकते हो लेकिन उसकी चाल अलग हो जाएगे तो वो सब मैं अभी confused नहीं करना चाहरा हूँ आप सभी लोगों को कि एक बार दादरा में आप इसे कर लें तो जादा बहतर होगा मेरे ख्याल से और कुछ अगर इसमें छूट गया हो तो आप वाटसाप नंबर है उस पर मुझसे पूछ लीजिएगा लेकिन बस ये ख्याल रखिएगा कि वाटसाप है और सवाल करते हैं वो जरा सा मुझे खलता है या तो आप पहले देख लीजिए वीडियो पूरे अच्छे से देख लीजिए उसके बाद मुझसे सवाल कीजिए मैं खुशी खुशी आपकी मदद करूँगा मैं हजार बार आपकी मदद करूँगा मैं ये सोचूँगा कि यार ऐसा क्या था जो मैंने उस वीडियो में छोड़ दिया जो इस व्यक्ति को नहीं समझाया या ये निकाल के लाया है तो आईए फिर उसको समझाया जाए लेकिन एक चीज ये भी ख्याल रखिएगा कि ये गीत तयार करने के लिए थोड़ी लए थोड़ी स्वर थोड़ी ताल की समझ आपको होनी जरूरी है एकदम बिगनेर होगे तो ये गीत आपको इतनी जल्दी नहीं आ जाएगा लेकिन मूल मूल कॉमपोजिशन फिर भी अगर आप पकड़के गा सकें तो गा लीजिएगा मैं कोशिश करूँगा कि और भी दो चार दीवाली के गीत ला सकूँ नहीं तो उस कॉमपोजिशन में ऐसा होगा जादा तर लोग यही गीत गा रहे होंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि और भी कोई दूसरा गीत तयार करके आपको बता सकूँ शुक्रिया तब तक के लिए देखते रहें और उस competition में भाग जरूर लीजेगा आपके लिए बहुत बहतरीन मौका है नहीं भी लेंगे तो ये गीत तो आपका हुई गया गीत तो आपने सीखी लिया ठीक है इसको मैंने बहुत साल पहले मेरे ख्याल से 6 या 7 साल पहले गाया था कभी मैं recommend तो नहीं करूँगा उसको आप देखें क्योंकि वो बहुत बचपन में मेरा गाया हुआ है तो थोड़ा बेसुरा भी है थोड़ा अजीब भी है लेकिन हाँ वहाँ आप पूरी composition सुन सकते हैं वैसे तो मैंने यह आपको सुनाई दिये शुक्रिया